हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Shivani art classes की आज की इस क्लास में। आज इस क्लास में हम सिंधुकालीन चित्रकला Chapter-2 का पार्ट सेकंड देखने वाले हैं। तो आप सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर लें। चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 40 देखिए, लोथल किस रूप में प्रसिद्ध है? प्राक मौर्य स्थल, Akkadian city of treasures, Harappa बंदरगाह, बौद्ध स्तूप। और ये आपके यूजीसी में पूछा गया है, ठीक है, यूजीसी नेट में। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, हड़प्पा बंदरगाह के रूप में लोथल प्रसिद्ध है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 41। लोथल तथा कालीबंगा दोनों हैं गुजरात में स्थित, प्राक मौर्यकालीन स्थल हैं, प्रसिद्ध प्राचीन पोर्ट हैं, हड़प्पा कालीन स्थल हैं। तो लोथल और कालीबंगा जो ये हैं, ये दोनों ही हड़प्पा कालीन स्थल रहे हैं। राइट आंसर आपका डी हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 42। इसका डिस्क्रिप्शन नहीं पढ़ रहे हैं, कई बार बताया जा चुका है आपको लोथल के विषय में। तो क्वेश्चन नंबर 42 देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा स्थान भारत का आद्य ऐतिहासिक स्थान नहीं है? मोहनजोदड़ो, सिंघनपुर, लोथल, हड़प्पा। तो यहाँ पर राइट आंसर सी हो जाएगा, सिंघनपुर, ठीक है। सिंघनपुर जो है ये प्रागैतिहासिक कालीन रहा है, तो राइट आंसर सी। और सिंघनपुर की खोज किसने की थी? डब्ल्यू एंडरसन ने, ये भी याद रखिएगा। यहाँ से 50 चित्रित शिलाश्रय एवं गुफाएं मिली हैं जो कि प्रागैतिहासिक कालीन हैं। और कब की गई इसकी खोज? 1910 में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 43। राजस्थान में स्थित समकालीन सिंधु घाटी सभ्यता का स्थल है लोथल, हड़प्पा, आहाड़, धौलावीरा। तो यहाँ पर आंसर क्या होगा? आप भी अपना आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। तो 43 का यहाँ पर राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, आहाड़। आहाड़ जो है ये राजस्थान में स्थित समकालीन सिंधु घाटी सभ्यता का स्थल रहा है। और वर्तमान में भा-, भारत में वर्तमान में खोजे गए हड़प्पा कालीन सबसे विशालतम जो नगर हैं वो है राखीगढ़ी, हरियाणा, ठीक है। इसका डिस्क्रिप्शन देख लीजिए, कुछ इंपॉर्टेंट लाइन जो दी हुई है इसको भी देखना जरूरी है। सैंधव सभ्यता से प्राप्त पात्रों पर चित्रकारी जो की गई है वो काले रंग से की गई है, याद रखिएगा। ए, जो सिंधु सभ्यता से पात्र मिले हैं उन पे जो चित्रकारी है वो काले रंग से है। और सिंधु सभ्यता का भारत में दूसरा विशालतम नगर जो है वो धौलावीरा है, जो कि गुजरात के कच्छ के रण में स्थित है, ठीक है, गुजरात के कच्छ में स्थित है। भारतीय चित्रकला का प्राचीन केंद्र भी गुजरात में स्थित है और पुरातात्विक स्थल लोथल भी आपका गुजरात में स्थित है। बनावली हरियाणा के हिसार जिले में स्थित है और इसकी खोज 1973 में आर एस बिष्ट ने किया था, बनवा-, बनावली की खोज, ठीक है। राखीगढ़ी हरियाणा में है, आपको बता ही दिया। और ये भारत के वर्तमान में खोजे गए हड़प्पाकालीन में स्थलों में से सबसे विशालतम नगर है, ठीक है, नगरों में से राखीगढ़ी हरियाणा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 44।
हड़प्पा से प्राप्त पुरुष नर्तक धड़ किससे बना है? तो ये आपको कई बार बताया गया, चूना पत्थर से। ठीक है, ध्यान रखिएगा, चूना पत्थर से। हड़प्पा से प्राप्त पुरुष नर्तक धड़ चूना पत्थर से बना हुआ है और वह अपने दाहिने पैर के बल पर खड़ा है। बायां पैर जो है वो नृत्य की मुद्रा में ऊंचा उठा हुआ है और इस मूर्ति को ही नटराज के रूप में, नटराज का द्योतक माना गया है। ठीक है, इसकी ऊंचाई सात आठ इंच बताई गई है। मोहनजोदड़ो से और क्या प्राप्त हुआ है ये भी आप जरूर जानिए। मोहनजोदड़ो से एक टिकरे के नाव में रेखा का चित्र उत्कीर्ण मिला है और इसका जो समय बताया जाता है अनुमानतः तीन हजार ईसा पूर्व। मोहनजोदड़ो से प्राप्त दो तवंगी एवं एक कांस्य की नर्तकी प्राप्त हुई है। तीन मिट्टी की मोहरें मिली हैं और पशुपति शिव की मोहर जो मिली है, पशुओं के साथ शिव बने हैं, वो आपको बता ही दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव। मोहनजोदड़ो से प्राप्त मातृदेवी प्रतिमाएं निर्मित हैं पत्थर में, तांबा में, काष्ठ में, मृणशिल्प में। तो मातृदेवी की प्रतिमा किसमें निर्मित है? मृणशिल्प में। ठीक है, राइट आंसर डी हो जाएगा, मृणशिल्प में। और मोहनजोदड़ो से एक दाढ़ी वाले योगी की मूर्ति प्राप्त है। हड़प्पा से क्या प्राप्त है? लाल पत्थर की बनी एक पुरुष धड़ की मूर्ति है जो सवा तीन इंच ऊंची है। ठीक है, और ये कहाँ पर रखी गई है? राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में सुरक्षित है। मोहनजोदड़ो से प्राप्त नर्तकी की जो मूर्ति है डांसिंग गर्ल, ये राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में है। साथ ही 2016 की जो सिंधु घाटी सभ्यता है इसको संदर्भित करने वाले विश्व की प्रथम फिल्म जो है मोहनजोदड़ो के निर्देशक आशुतोष गोवारिकर की है, ये भी आप जरूर जानिए। सिंधु काल में मधुच्छिष्ट विधि का प्रयोग करके धातु की मूर्तियों का निर्माण किया जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, सिंधु घाटी सभ्यता के संदर्भ में जानने के लिए प्रमुख स्रोत कौन से हैं? सिक्के, अभिलेख, पांडुलिपि, पुरातात्विक उत्खनन। तो यहाँ पर राइट आंसर आपका ऑप्शन डी हो जाएगा, पुरातात्विक उत्खनन। ठीक है, जो भी स्रोत है वो पुरातात्विक उत्खनन, खुदाई के प्राप्त यानी खुदाई में जो चीज़ें मिली हैं उन्हीं के आधार पर सिंधु घाटी सभ्यता के विषय में जानकारी प्राप्त की जाती है। राइट आंसर डी हो जाएगा। इसका जो डिस्क्रिप्शन है वहाँ जो चीज़ें लिखी हैं उसको भी पढ़ लेते हैं। सिंधु घाटी सभ्यता के संदर्भ में जानने के लिए प्रमुख स्रोत क्या है? पुरातात्विक उत्खनन है। और नगरीय सभ्यता का प्रथम उदाहरण हड़प्पा मोहनजोदड़ो से मिलता है। सैंधव सभ्यता के समस्त जो नगर हैं ये किस पद्धति पर आधारित हैं? तो याद रखिएगा ग्रिड पद्धति पर आधारित है। हड़प्पा निवासी जो है ये किसकी पूजा करते थे? पशुपति शिव की पूजा करते थे। सिंधुवासी किस वृक्ष की पूजा करते थे? तो याद रखिएगा पीपल वृक्ष की पूजा करते थे। सिंधुकालीन पक्की मिट्टी की मूर्तियों का निर्माण जो था वो किस पद्धति से किया जाता था? तो याद रखिएगा चिकोटी पद्धति से।
हड़प्पा से प्राप्त एक पुरुष के धड़ की मूर्ति मिली है जो कि लाल पत्थर से बनी हुई है और सवा तीन इंच ऊंची है, ठीक है। और यह मूर्ति ओपी हुई है। यह प्रतिमा राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में सुरक्षित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन, सिंधु घाटी सभ्यता के मोहरों, सिंधु घाटी सभ्यता में मोहरों का क्या उपयोग होता था? व्यापार के लिए, शिकार के लिए, सजावट के लिए, खेल के लिए। तो सिंधु घाटी की सभ्यता में जो मोहरें थी इनका उपयोग व्यापार के लिए किया जाता था। राइट आंसर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा, व्यापार के लिए, ठीक है। उत्खनन से प्राप्त ये मोहरें और मुद्राएं सैंधव सभ्यता में व्याप्त कला के एक महत्वपूर्ण पक्ष को उजागर करती हैं। ये मोहरें जो हैं कलात्मक दृष्टि से भी अत्यंत महत्वपूर्ण हैं और पौने इंच से सवा एक इंच तक इनकी ऊंचाई है। आकार में गोल, लंबी, वर्गाकार तथा आयताकार है। और याद रखिएगा कि अधिकांशतः जो मोहरें हैं ये सेलखड़ी अथवा घिया पत्थर, ठीक है, सेलखड़ी अथवा घिया पत्थर स्टेटाइट जिसे कहते हैं, से बनी है। और इन मोहरों पर विविध प्रकार की पशुओं की आकृति है, जैसे कि व्याघ्र, हाथी, गैंडा, खरगोश, हिरन, सींगयुक्त बैल, गरुड़, मगर आदि। ये सभी इस पर आकृतियां उत्कीर्ण हैं। सर्वाधिक सुंदर आकृति जो है वो ककुदमान वृषभ यानी हम्प्ड बुल की है, ये भी याद रखेंगे। Next question, question number forty eight, नाचती हुई लड़की और दाढ़ी वाले सिर कौन सी प्रसिद्ध सिंधु घाटी कला के अवशेष है? ये क्वेश्चन आपके टीजीटी 2016 के एग्जाम में भी पूछा गया है। तो ये जो है मोहनजोदड़ो, ठीक है, राइट आंसर आपका ए हो जाएगा, मोहनजोदड़ो के अवशेष मिले हैं, ठीक है। अब यहाँ पे जो डिस्क्रिप्शन में है इसको पढ़ लीजिए और ये बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा आपको और भी क्वेश्चन करने के लिए। याद रखिए, नाचती हुई लड़की और दाढ़ी वाले सिर कला के अवशेष जो हैं ये मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुए हैं। और मोहनजोदड़ो से क्या-क्या प्राप्त है इनको भी देखते हैं। एक दाढ़ी वाले योगी पुजारी की मूर्ति, दो तवंगी, दो नग्न मूर्ति के धड़, शिव पशुपति के रूप में पशुओं के साथ दुशाला ओढ़े योगी की मूर्ति, ये जो है मोहनजोदड़ो से प्राप्त है। हड़प्पा से क्या-क्या प्राप्त है? तो स्त्री के गर्भ से निकलता हुआ पौधा, तांबे से बना इक्का, मोहरों पर एक श्रृंगी वृषभ, लाल पत्थर से बना पुरुष धड़, पुरुष नर्तक, मातृदेवी की मूर्ति, ये हड़प्पा से प्राप्त है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। और ये सभी चीज़ें आप नोट करते चलिए, आपको रिवीजन में काफ़ी हेल्प मिलेगी। और आप अगर टीजीटी, पीजीटी, केवीएस, एनवीएस या फिर किसी भी आर्ट एग्जाम की तैयारी कर रहे होंगे तो निश्चित ही इस वीडियो से आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करें और भी लोगों के पास तक। क्वेश्चन नंबर 49 देखिए, हड़प्पा सभ्यता इनमें से किसके लिए प्रसिद्ध है? पटचित्र, ईंटों का उपयोग, गुफाओं के चित्र, लघु चित्रकारी। हड़प्पा सभ्यता इनमें से किसके लिए प्रसिद्ध है? तो राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन बी, ईंटों का उपयोग, ठीक है, ईंटों के उपयोग के लिए प्रसिद्ध है हड़प्पा सभ्यता। सैंधव सभ्यता से भवनों के निर्माण में पकी ईंटों का प्रयोग मिलता है। वक्राकार ईंटें अगर प्राप्त कहाँ से प्राप्त हुई पूछा जाए तो याद रखिएगा वक्राकार ईंटें चन्हूदड़ों से प्राप्त हुई हैं।
ठीक है, और कालीबंगन के फर्श के निर्माण में जो है किस तरह की ईंटों का प्रयोग किया गया है, तो ये भी आप याद रखिएगा, कालीबंगन के फर्श के निर्माण में अलंकृत ईंटों का प्रयोग किया गया है। अगर आपको हमारा पढ़ाना अच्छा लगता है, हमारे वीडियोस अच्छे लगते हैं, तो आप वीडियो को लाइक भी ज़रूर कीजिएगा, साथ ही कमेंट्स कीजिएगा। आपके कमेंट से और लाइक से मुझे भी काफ़ी मोटिवेशन मिलता है और हम नेक्स्ट वीडियो बना सकते हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी देखते हैं। हड़प्पा सभ्यता के स्थल लोथल और धोलावीरा स्थित हैं, तो कहाँ पर हैं? भारत में, पाकिस्तान में, अफगानिस्तान में, तिब्बत में। तो याद रखिएगा लोथल और धोलावीरा जो हैं ये आपके भारत में है। Right answer option A. Next question, question number fifty one, इनमें से कौन हड़प्पा सभ्यता का हिस्सा नहीं है? सार्वजनिक स्नानागार, पकी हुई मिट्टी का उपयोग, बौद्ध मंदिर, डॉकयार्ड, नौका घाट। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, बौद्ध मंदिर। ठीक है, सार्वजनिक स्नानागार भी है और पकी हुई मिट्टी का उपयोग भी हड़प्पा सभ्यता का हिस्सा है, डॉकयार्ड, नौका घाट भी है। तो राइट आंसर आपका ऑप्शन सी हो जाता है, बौद्ध मंदिर। बौद्ध मंदिर जो है ये हड़प्पा सभ्यता का हिस्सा नहीं है, याद रखिएगा। हड़प्पा सभ्यता से बौद्ध, जैन, ब्राह्मण धर्म से संबंधित मंदिर का साक्ष्य नहीं प्राप्त हुआ है। हड़प्पा सभ्यता या सिंधु सभ्यता से जो साक्ष्य प्राप्त है वो है पकी ईंटों से निर्मित भवन, विशाल स्नानागार, सार्वजनिक सभा भवन और कालीबंगा से अलंकृत ईंटें, लोथल से डॉकयार्ड नौका घाट प्राप्त हुआ है। शिव पशुपति के रूप में पशुओं के साथ लाल पत्थर से बना पुरुष का धड़, मछुआरा अपने कंधों पर बहंगी उठाए, एक शिकारी मृग का शिकार, दाढ़ी वाले सुंदर योगी की मूर्ति, ये सभी कुछ प्राप्त है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी टू देखिए, लोथल से प्राप्त कलाकृतियां किस काल की हैं? मौर्य काल, शुंग काल, सातवाहन, सिंधु घाटी काल। तो लोथल से जो कलाकृतियां प्राप्त हुई हैं आप सभी जानते हैं ये सिंधु घाटी काल की हैं। राइट आंसर डी हो जाएगा। ठीक है, लोथल के विषय में कई बार बताया जा चुका है, तो हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी थ्री, मोहनजोदड़ो से प्राप्त नर्तकी यानी कि डांसिंग गर्ल की मूर्ति किस सामग्री से बनी है? मृण मूर्ति, पत्थर, लकड़ी, कांस्य। कई बार इस क्वेश्चन का आंसर हमने बताया, तो इसका जो आंसर होगा ऑप्शन डी हो जाएगा, कांस्य की बनी है। डांसिंग गर्ल की जो मूर्ति है ये मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुई है और किस सामग्री से बनी है तो याद रखिएगा कांस्य की बनी है। और इस नर्तकी की ऊंचाई की बात की जाए तो 10.5 सेंटीमीटर या इंच में 4.1 इंच है। ठीक है, और ये जो तकनीकी है कांस्य मूर्ति की जो तकनीक है, प्रोसेस है, इसे क्या कहते हैं? ढोकरा कास्टिंग कहते हैं, याद रखिएगा। कहाँ पर सुरक्षित है डांसिंग गर्ल? ये राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में सुरक्षित है, ये भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, हड़प्पा से भारत प्रसिद्ध मूर्ति शिल्प पुरुष धड़ डैश से बना है।
तो कई बार बताया जा चुका, संगमरमर, लाल चूने का पत्थर, ग्रेनाइट, पकी हुई मिट्टी। तो ये किससे बना हुआ है? तो याद रखेंगे ऑप्शन बी, लाल चूने के पत्थर से निर्मित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन देखिए, मोहनजोदड़ो से प्राप्त प्रसिद्ध मूर्ति शिल्प मातृदेवी डैश किस सामग्री से बना है? तो ये भी क्वेश्चन आपका कई बार रिपीट हो चुका है और ये अब की बार टीजीटी 2016 का क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है। तो याद रखिएगा मातृदेवी की जो मूर्ति है ये मृण मूर्ति यानी कि मिट्टी से बनी है। राइट आंसर डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, सिंधु घाटी वास्तुकला किस सामग्री से बनी है? ये भी क्वेश्चन कई बार रिपीट हो चुका है, तो यहाँ पर राइट आंसर सी हो जाएगा, पकी हुई ईंटों से निर्मित है। Right answer C. Next question, question number sixty three देख लीजिए, धौलावीरा एक पुरातात्विक स्थल है डैश किस कालावधि से संबंध रखता है? मौर्यकाल, शुंगकाल, सिंधु घाटी काल, गुप्त काल। ये भी क्वेश्चन कई बार रिपीट हुआ है क्योंकि ये बुक में अलग अलग एग्जाम वाइज दिए रहते हैं, तो इसलिए क्वेश्चंस बार बार रिपीट हो जाते हैं। तो इसको आप रिवीजन के तौर पे लीजिएगा, ठीक है। राइट आंसर यहाँ पर सी हो जाएगा, सिंधु घाटी काल। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए अब आपका ये क्वेश्चन फिर से रिपीट है, जैसे कि डांसिंग गर्ल नामक मूर्ति किस संग्रहालय में है? तो ये क्वेश्चन नहीं पूछा गया था, इसके पहले मैंने बताया था किस संग्रहालय में है। तो यहाँ पर आप सभी लोगों को पता होगा इसका आंसर पहले से ही, डांसिंग गर्ल नामक जो मूर्ति है ये किस संग्रहालय में है, ठीक है। पहले तो याद रखिए कि ये प्रागैतिहासिक काल की एक कांसे की निर्मित मूर्ति है और यह मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुई है और यह वर्तमान में राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में सुरक्षित है, ये भी याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, सिंधु घाटी में प्राप्त मोहरें बनी हैं मिट्टी की, लकड़ी की, सीमेंट की, चमड़े की। तो ध्यान रखिएगा सिंधु घाटी से जो मोहरें प्राप्त हैं ये मिट्टी की निर्मित है, राइट आंसर ए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सिक्स, सिंधुवासी किस वृक्ष की पूजा करते थे? पीपल वृक्ष, नीम वृक्ष, बरगद वृक्ष या फिर शमी वृक्ष। तो याद रखेंगे राइट आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन ए, पीपल वृक्ष। सिंधुवासी जो हैं ये पीपल वृक्ष की पूजा करते थे। इसकी व्याख्या भी थोड़ा देख लीजिए। रेडियो कार्बन सी फोर्टीन के आधार पर सिंधु सभ्यता की सर्वमान्य तिथि तेईस सौ पचास ईस्वी से सत्रह सौ पचास ईसा पूर्व मानी गई है। यह नगरी और कांस्य युगीन सभ्यता है। यहाँ के निवासी पीपल के वृक्ष की पूजा करते थे। सर जॉन मार्शल को यहाँ से लकड़ी के मंदिर भी प्राप्त हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं सिक्सटी सेवन, सिंधु सभ्यता की खोज किसने की? रुद्रदमन, राय बहादुर दयाराम साहनी, प्रतिहार नरेश भोज, गौतम, गौतमी बलश्री। तो सिंधु सभ्यता की खोज किसने की थी? राइट आंसर आपका ऑप्शन बी हो जाएगा, राय बहादुर दयाराम साहनी ने। ठीक है, सिंधु सभ्यता की खोज सबसे पहले अठारह सौ अठहत्तर ईस्वी में हुई थी, लेकिन इसका उत्खनन कार्य सबसे पहले 1921 में राय बहादुर दयाराम साहनी ने पाकिस्तान के मांटगोमरी जिले में हड़प्पा में किया। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन 68 देखिए, किस वेद में चमड़े पर अग्नि के देवता के चित्र का उल्लेख है? तो याद रखिएगा, वेदों की संख्या कितनी होती है? वेदों की संख्या चार होती है। और सबसे प्राचीन वेद कौन सा माना जाता है? ऋग्वेद माना जाता है। ऋग्वेद में ही सबसे पहले कला शब्द का उल्लेख किया गया है, ये भी याद रखिएगा। और चमड़े पर बने अग्नि के देवता का उल्लेख भी ऋग्वेद में मिलता है। राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्सटी नाइन देखिए, भारतीय कला का सबसे प्राचीन केंद्र है अजंता, महाबलीपुरम, सिंधु घाटी की सभ्यता, खजुराहो। तो राइट आंसर सी हो जाएगा, सिंधु घाटी की सभ्यता। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवेंटी, पुरातात्विक महत्व का स्थल लोथल कहाँ पर स्थित है? कई बार ये क्वेश्चन रिपीट हो चुका है, यहाँ पर इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, गुजरात में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं सेवेंटी वन, सिंधु घाटी की सभ्यता के उत्खनन में कौन सा पुरातत्वविद संबंधित है? ए के कुमार स्वामी, राखलदास बंदोपाध्याय, कार्ल खंडलवाला या फिर एम एस रंधावा। यहाँ पर पूछा गया है कि सिंधु घाटी की सभ्यता के उत्खनन से कौन सा पुरातत्वविद संबंधित है? तो राइट आंसर यहाँ पर ऑप्शन बी हो जाएगा, राखाल दास बंदोपाध्याय। ठीक है, right answer B. Next question, question number seventy two देखिए, दजला फरात नदियों के दोआब में पनपी सभ्यता है, मिस्र की, ग्रीक की, भारत की, मेसोपोटामिया की। राइट आंसर डी हो जाएगा, मेसोपोटामिया की। दजला फरात नदियों के दोआब में मेसोपोटामिया की सभ्यता पनपी थी। और मेसोपोटामिया शब्द का जो अर्थ होता है, यानी इसका जो आशय है, दो नदियों के मध्य का प्रदेश होता है। उत्तर पूर्व में दजला तथा दक्षिण पश्चिम में फरात नामक समानांतर प्रवाहित होने वाली नदियों के मध्य की यह उर्वर घाटी नील नदी के समतल किनारों के सदृश ही मानव के आकर्षण का केंद्र रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं सेवेंटी थ्री, निम्नलिखित में से कौन सा एक नगर हड़प्पा संस्कृति का नहीं था? लोथल, बनवाली, कालीबंगा, गिरिनगर। तो आप जानते हैं कि लोथल, बनवाली, कालीबंगा ये हड़प्पा संस्कृति के हैं, लेकिन राइट आंसर डी हो जाएगा, गिरिनगर जो है ये नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फोर, लोथल स्थित है अफगानिस्तान, भारत में, चीन में, पाकिस्तान में। तो लोथल जो है ये गुजरात का एक प्रसिद्ध नगर है और भोगवा नदी के तट पर स्थित है। इसके कोथ इसकी जो खोज की रंगनाथ राव द्वारा की गई, राइट आंसर बी हो जाएगा, ये भारत में स्थित है। ठीक है, लोथल कहाँ पर स्थित है? भारत में। Next question, question number seventy five देखिए, सैंधव सभ्यता में प्राप्त पूर्ण परिपक्व प्रामाणिक कितने स्थलों को नगरों की संज्ञा दी जा सकती है?
ठीक है, तो यहाँ पर आपका जो आंसर दिया है दो चार छः आठ, तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, दो नगरों को। ठीक है, छः नगर बताए गए हैं लेकिन दो नगरों को पूर्ण परिपक्व प्रामाणिक नगरों की संज्ञा जो दी गई है वो दो नगरों को। Right answer A. Next question, Sindhu घाटी सभ्यता किस अवधि की है? ये क्वेश्चन आपका टीजीटी 2004 का है, लेकिन यहाँ पे जो ऑप्शन दिए हुए हैं वो अलग-अलग हैं। और आप भी जानते हैं कि सिंधु घाटी सभ्यता का जो काल निर्धारण है इसकी एक सर्वमान्य तिथि नहीं है, अलग-अलग विद्वानों ने इसका काल निर्धारण अलग-अलग किया है। तो प्रोफेसर मार्शल के अनुसार सिंधु सभ्यता का जो समय यहाँ पर बताया गया है, ध्यान दीजिएगा, प्रोफेसर मार्शल के अनुसार, ठीक है, सिंधु सभ्यता का समय बत्तीस सौ ईसा पूर्व से सत्ताईस सौ ईसा पूर्व तक था और अर्नेस्ट मैके के अनुसार सत्ताईस सौ ईसा पूर्व से सत्रह सौ ईसा पूर्व तक था। रेडियो कार्बन पद्धति के द्वारा सिंधु सभ्यता का जो काल निर्धारण है वो पच्चीस सौ ईसा पूर्व से सत्रह सौ पचास ईसा पूर्व ज्ञात हुआ है, तो इसको आप ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं सेवेंटी सेवन, मोहनजोदड़ो और हड़प्पा में पाई गई सीलें किस माध्यम से बनाई गई? Bronze, granite, marble, terracotta. Right answer यहाँ पर डी हो जाएगा, टेराकोटा। राइट आंसर यहाँ पर ऑप्शन डी, टेराकोटा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, अधिकांश जो मोहरें हैं वो टेराकोटा की बनी है। नगरीय सभ्यता का प्रथम उदाहरण कहाँ से मिलता है? नगरीय सभ्यता का प्रथम उदाहरण जो है वो हड़प्पा और मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुआ है, तो right answer option A. Next question seventy nine देखिए, हड़प्पा मोहनजोदड़ो किस सभ्यता से संबंधित है? गुप्त, शुंग, मौर्य, सिंधु। तो राइट आंसर डी हो जाएगा, हड़प्पा मोहनजोदड़ो सिंधु सभ्यता से संबंधित है। Next question, question number eighty, प्रथम धातु मूर्ति किस सभ्यता से प्राप्त हुई है? वैदिक सभ्यता, सिंधु सभ्यता, मौर्य सभ्यता, गुप्त सभ्यता। प्रथम धातु मूर्ति जो है ये सिंधु सभ्यता से प्राप्त है। राइट आंसर बी, सिंधु सभ्यता। Next question, question number eighty one, Harappa से प्राप्त प्रसिद्ध मूर्तिशिल्प पुरुष धड़ डैश से बना है। तो संगमरमर, ग्रेनाइट, लाल चूने का पत्थर, पकी हुई मिट्टी। आप आंसर दीजिए कमेंट बॉक्स में, ये क्वेश्चन आप सभी लोगों के लिए है और इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में बताइए। तो यहाँ पर राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, लाल चूने के पत्थर से निर्मित है, कई बार हमने बताया। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर एटी टू, निम्नलिखित में से कौन सी सभ्यता आलमगीरपुर में दिखाई देती है? हड़प्पा, कालीबंगा, मेसोपोटामिया, चन्हुदड़ो। तो यहाँ पर राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, हड़प्पा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, किस स्थान पर पक्षी का पिंजरा पाया गया था? याद रखिएगा, किस स्थान पर पक्षी का पिंजरा पाया गया था? हड़प्पा, चन्हुदड़ो, लोथल, कालीबंगा। सभी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट हैं। जो भी स्टूडेंट डीएसएसबी एग्जाम के प्रिपरेशन कर रहे हैं तो ये सभी क्वेश्चन वो करके जाएंगे, एग्जाम में उन्हें जरूर ही सफलता मिलेगी। 83 नंबर देखिए, किस स्थान पर पक्षी का पिंजरा पाया गया था? राइट आंसर यहाँ पर ऑप्शन ए हो जाता है, हड़प्पा से पाया गया था पक्षी का पिंजरा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, किस शहर में सूती कपड़े का एक टुकड़ा मिला था? किस शहर में सूती कपड़े का एक टुकड़ा मिला था? हड़प्पा, लोथल, रंगपुर, रोपड़। तो राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाता है, Harappa. Next question, question number 85, विभाजित बालों के बीच महिलाओं द्वारा लाल रंग का सिंदूर लगाने की परंपरा इन परंपराओं में से किसका योगदान है? हड़प्पा परंपरा, मोहनजोदड़ो परंपरा, सिंधु घाटी परंपरा, मेसोपोटामिया परंपरा। राइट आंसर ए हो जाएगा, हड़प्पा परंपरा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 86, वर्तमान में हड़प्पा सभ्यता का क्षेत्र किस देश में स्थित है? पाकिस्तान में, श्रीलंका में, बांग्लादेश में, भारत में। तो वर्तमान में हड़प्पा सभ्यता का जो क्षेत्र है ये किस देश में स्थित है? तो राइट आंसर ए हो जाएगा, पाकिस्तान में। नेक्स्ट क्वेश्चन 87 देखिए, हड़प्पा सभ्यताओं की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता क्या थी? दिए गए विकल्पों में से पहचान करें। तो कांस्य मूर्तियां, नगर नियोजन, टेराकोटा खिलौने, महान स्नानागार। राइट आंसर यहाँ पर बी हो जाएगा, नगर नियोजन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, हड़प्पा सभ्यता का संबंध है इंडस वैली से, मिस्र से, ईरान से, ग्रीक से। तो हड़प्पा सभ्यता का जो संबंध है वो इंडस वैली से है। Right answer A. Next question 89 number देखिए, हड़प्पा से मिट्टी के बर्तनों पर सामान्यतः किस रंग का प्रयोग हुआ है? सफेद, काला, लाल, पीला। तो आप यह जानते हैं राइट आंसर सी, लाल रंग का प्रयोग हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 90 ध्यान दीजिए, हड़प्पा संस्कृति के अवशेष कहाँ पर स्थित हैं? नेपाल, चीन, पाकिस्तान, अफगानिस्तान। थोड़ा ब्लर है तो इसको आप ध्यान दीजिएगा। नेपाल, चीन, पाकिस्तान, अफगानिस्तान ऑप्शन हमने बोल दिया है। राइट आंसर सी हो जाएगा, Pakistan. Next question, question number 91, Harappan सभ्यता किसे कहते हैं? गुप्त सभ्यता, मुगल सभ्यता, वैदिक सभ्यता, सिंधु सभ्यता। तो आप सभी अच्छे से जानते हैं कि हड़प्पन जो सभ्यता है ये सिंधु सभ्यता को ही कहा जाता है। Right answer D.
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अब हम 92 नंबर। मोहनजोदड़ो से प्राप्त पशुपति मोहरें डैश की आकृतियों को दर्शाती हैं। पशुओं से घिरे हुए योगी का शिव, खड़ी हुई पुरुष आकृति, ब्राह्मणी वृषभ, जानवरों की आकृतियां। आप सभी कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिए जिससे हमें पता चल सके कि आप भी क्वेश्चंस, अ, कितने क्वेश्चंस आपके तैयार हो चुके हैं अब तक। ठीक है, मोहनजोदड़ो से प्राप्त पशुपति की जो मोहरें हैं ये की आकृतियों, किसकी आकृतियों को दर्शाती हैं? तो कई बार बताया मैंने कि पशुओं से घिरे हुए योगी का Shiv, right answer option A. Next question, question number ninety two, sorry ninety three. बाढ़ से मोहनजोदड़ो कितनी बार नष्ट हुआ? छः से अधिक बार, दो से अधिक बार, सात से अधिक बार, चार से अधिक बार। और ये डीएसएसबी में आया हुआ क्वेश्चन है। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, सात से अधिक बार नष्ट हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 94। दोस्तों वीडियो अच्छा लग रहा हो तो लाइक कीजिए और साथ ही इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिए जिससे कि आ, सभी लोगों तक ये वीडियो पहुंचे और वो भी अपनी तैयारी बेहतर कर सके। चैनल पर पहली बार विजिट किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर लें। इसी तरह के आ, सभी चैप्टर्स जो भी हैं Youth competition Times कला की बुक के सभी चैप्टर्स करवाए जाएंगे चैनल पे, तो आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे, इसके लिए आप बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। और वीडियो अच्छा लग रहा हो तो लाइक भी करें, कमेंट्स भी करें। 94 नंबर देखिए, मोहनजोदड़ो में पाए गए पुजारी राजा का वक्ष किससे बना था? दिए गए विकल्पों में से पहचान करें। पीतल, सेलखड़ी पत्थर, ब्लैक स्टेटाइट, सफेद क्ले। 94 का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी होगा, सेलखड़ी पत्थर, ठीक है, जिसे घिया पत्थर भी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कांस्य नृत्य लड़की मूर्तिकला कहाँ पर पाई गई थी? हड़प्पा, लोथल, चन्हूदड़ो, मोहनजोदड़ो। क्वेश्चन वही होता है लेकिन बार-बार अलग-अलग तरीके से पूछा जाता है एग्जाम में, तो इसलिए अगर आप ये पूरे क्वेश्चन कर लेते हैं तो इससे बाहर प्रश्न नहीं आ सकता। ठीक है, कांस्य नृत्य लड़की मूर्तिकला कहाँ, कहाँ पर पाई गई थी? तो यहाँ पर इसका राइट आंसर होगा option D, Mohenjodaro. Next question, और मेरी पूरी कोशिश रहेगी कि आप अपने एग्जाम में बेहतर करें। ठीक है, इसके लिए हमें और आपको दोनों लोगों को मिलकर मेहनत करनी होगी। जितना ही हम, अ, वीडियो को बनाने में मेहनत करते हैं, उसी तरह से आपको अपनी तैयारी में लगातार अपने स्टडी को जारी रखना होगा, रिवीजन करना होगा, नोट्स बनाना होगा, तब जाके आपका सिलेक्शन भी निश्चित रूप से हो जाता है। क्वेश्चन नंबर 96 देखिए, मोहनजोदड़ो की खोजों में पाई जाने वाली नृत्य करती लड़की की मूर्ति को कहाँ संरक्षित किया गया है? दिए गए विकल्पों में से पहचान करें। तो ये हमने कई बार आपको बताया, राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली, विक्टोरिया संग्रहालय कोलकाता, और ऑप्शन इधर है पाकिस्तान का राष्ट्रीय संग्रहालय या फिर सालारजंग संग्रहालय हैदराबाद। तो आप याद रखेंगे इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 97, दुशाला ओढ़े योगी की मूर्ति किस खुदाई से प्राप्त है? रामगढ़, हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, लोथल। तो यहाँ पर राइट आंसर होगा ऑप्शन सी मोहनजोदड़ो। कई बार बताया गया पूरे वीडियो में, अगर आपने शुरू से लेके अब तक वीडियो देखा है तो निश्चित इस क्वेश्चन का आंसर आप कर पा रहे होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 98, मोहनजोदड़ो में प्राप्त नर्तकी प्रतिमा किस धातु की बनी है? ये क्वेश्चन भी इसके पहले मैंने कई बार बताया है। तो यहाँ पर राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, कांसा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 99, प्रथम धातु निर्मित नर्तकी की मूर्ति है हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, बिलारी, रायगढ़। प्रथम धातु निर्मित जो नर्तकी की मूर्ति है ये मोहनजोदड़ो से प्राप्त है, कई बार बताया जा चुका है वीडियो में। तो right answer option B Mohenjodaro. Next question, question number 101 देखिए, मोहनजोदड़ो अवधि की नर्तकी की मूर्ति का माध्यम क्या है? प्लास्टर ऑफ पेरिस, कांसा, पत्थर, लकड़ी। तो नर्तकी की जो मूर्ति है, ठीक है, ये धातु की बनी मूर्तियों को, मोहन धातु की बनी मूर्ति है, यानी कि ये कांस्य से निर्मित है। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी कांसा। ठीक है, नर्तकी की जो मूर्ति है इसका माध्यम क्या है? कांसा। Next question, question number 102, Mohenjodaro से प्राप्त नर्तकी की मूर्ति किस माध्यम में बनी थी? पत्थर, लकड़ी, धातु, टेराकोटा। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं ये टीजीटी 2009 का है और ये पीजीटी 2011 में वही क्वेश्चन पूछा गया है। तो इस तरह से क्वेश्चन रिपीट होते रहते हैं। आप इन सभी प्रश्नों की तैयारी करेंगे तो निश्चित ही आपका सिलेक्शन जरूर होगा। मोहनजोदड़ो से प्राप्त जो नर्तकी की मूर्ति है ये किस माध्यम से बनी है? आप सभी जानते हैं धातु। राइट आंसर यहाँ पर ऑप्शन सी हो जाएगा, धातु से निर्मित है। राइट आंसर सी धातु। और धातुओं में अगर कौन सी धातु, जैसे कि ऑप्शन में कांसा है तो कांस्य से निर्मित है, ये भी आप याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर है 103। ठीक है, यहाँ पर इसका डिस्क्रिप्शन थोड़ा सा देख लीजिए। कलाकारों ने अपनी कला का उत्कृष्टतम निर्देशन धातु में किया है और ये कलाकार विभिन्न धातुओं के संयोग से मिश्रित धातु बनाने की कला जानते थे। तांबे में टिन मिलाकर, ये भी क्वेश्चन आपका कई बार बनता है तो इसको याद रखेंगे। तांबे में टिन मिलाकर उन्होंने कांसे का निर्माण किया। इन्हें सांचे में ढालकर बनाया जाता था। इन मूर्तियों के निर्माण में विभिन्न अंगों के चित्रण में आश्चर्यजनक रूप से समानुपातिक ज्ञान का उदाहरण प्रस्तुत किया है इन्होंने। और धातु की बनी मूर्तियों का सर्वोत्कृष्ट उदाहरण जो है वो मोहनजोदड़ो से प्राप्त कांस्य की नर्तकी की मूर्ति है। ठीक है, सर्वोत्कृष्ट उदाहरण जो है मोहनजोदड़ो से प्राप्त कांस्य नर्तकी की मूर्ति है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 103 देखिए, मोहनजोदड़ो स्नानागार के पूर्व दिशा में स्थित स्तूप का निर्माण किस काल में किया गया? तो राइट आंसर ए हो जाएगा कुषाण काल। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन 104, मोहनजोदड़ो अवधि की प्रसिद्ध नृत्य करती लड़की की मूर्ति। अब यहाँ पर ये आपका टीजीटी 2004 में है और पूछा गया है कि इसकी प्लास्टर ऑफ पेरिस, टेराकोटा, कांसा और पत्थर। तो नृत्य करती जो लड़की की मूर्ति है ये आपकी कांस्य से निर्मित है। राइट आंसर आपका ऑप्शन सी कांसा, याद रखेंगे। क्वेश्चन नंबर 105 देखिए, सैंधव सभ्यता का प्रसिद्ध स्नानागार कहाँ से मिला है? चन्हूदड़ो, हड़प्पा, तक्षशिला, मोहनजोदड़ो। तो याद रखेंगे right answer option D Mohenjodaro से मिला है। इसका डिस्क्रिप्शन देख लीजिए। बृहत स्नानागार मोहनजोदड़ो का सर्वाधिक उल्लेखनीय स्मारक है जो उत्तर से दक्षिण तक 180 यानी कि चौवन पॉइंट एट सिक्स मीटर तथा पूर्व से पश्चिम तक 108 लगभग 33 मीटर है। इसके केंद्रीय खुले प्रांगण के बीच जलकुंड या जलाशय बना है। यह उनतालीस फुट 11.89 मीटर लंबा, 23 फुट चौड़ा तथा 8 फुट गहरा है। क्वेश्चन नंबर 106 देखिए, प्रथम कांस्य प्रतिमा किसकी है? तो आप सभी जानते हैं कि प्रथम कांस्य प्रतिमा जो है वो नृत्यांगना की है। राइट आंसर ऑप्शन ए नृत्यांगना। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन 107 देखिए, प्रारंभिक नृत्यांगना मूर्ति कहाँ से प्राप्त है? ये क्वेश्चन इतना इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ये कई बार पूछा जा चुका है, तो आप इसको कभी मत भूलिएगा कि प्रारंभिक नृत्यांगना मूर्ति कहाँ से प्राप्त हुई है। Right answer option B Mohenjodaro से प्राप्त है। ठीक है।